मैं फिर निवेदन कर रहा हूँ, जो अपने मन को सुनाना सीख जाए, उसी का वक्तव बेश हफल है, उसी का वक्तव सार्थक है, क्योंकि देखने में तो ऐसा आता है बाब, कि सुनाने को, सारे संसार को सुनाया जाता है, लेकिन पर्दे के पीछे, जहां वो देखता है, जह और इससे बिल्कुल नितांत विपरीत जिसने अपने मन को सुनाया है, जिसने अपने मन को सुनाकर अपना वक्तव्य अपना उधबोधन सफल सार्चक किया है, उसकी वानी आज तक संसार सुन रहा है और सुनता रहेगा, वो मीरा हो, सूर हो, कवीर हो, तुलसी हो, नानक हो, रैडास हो या विरंदवन के रसिक संत हों, जिन्होंने अपने मन को सुनाया है, रे मन, रे मन, विरंदा, विपिन तज, कट चाहत विश्रा, बूली सकी अपने मन से कहती है, अरे मन, काके चरुन विसारे, करुनाधाम, कृपाल, किशोरी, हरीजु जाके ध्हांकत द्वारे तो कुमरी किस औरी नाम सौन यह जो आपकी पुकार है यह आपके मन का श्रिंगार बनेगी यह सुसजित कर देगी आपको कल मैं कह रहा था ना कृष्ण दरशन लालसा वो लालसा वो अनुराग उससे रंजित हो जाए जब मन जब कोई लालसा युक्त हृदय से प्रभू की ओर देखता है जब कोई लालसा युक्त हृदय से उन्हें पुकारता है तो उनमें कृपा शक्ति का उदह होता है भगवान में कृपा शक्ति का आवेश होता है फिर प्रभु जीव को स्नेह भरी दृष्टी से देखते हैं पिये रंग भरी कटाक्ष नेक चितवो मोमाही यही यहां के रसिकों की पुकार है यही प्रार्थना है यही आशा और अविल आशा है इसलिए जहां तक अपने भीतर जा सकते हैं जहां तक अपने भीतर जा सकते हैं वहां तक पहुँचिए और वहीं से पुकारिए श्री राधा लाडली राधा किशोरी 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 राधा आज आप लोग आप लोग ने मेरे निवेदन का मान रखा और श्री जमना जी किनारे आप गए आपने श्री जी का नाम सुनाया इस उबटन और मारजन की दूसरी विधिया आपसे बताता हूं कि कभी विर्णावन की इन गलियों में अखेले कोई आपके साथ नहीं हो हो सके तो आप भी आपके साथ नहीं हूं एकांत में एकांत मने जब उसे एक का भी अन्त हो जाए जब कोई नहीं हो प्योंकि उनके आने की स्थिती तो यही है किसी ने कहा है कुछ इस अदा से कुछ इस अदा से रात वो पहलू नशी रहे जब तक हमारे पास रहे हम नहीं रहे कभी अकेले बिलकुल अकेले प्रिंदावन की गलियों में मैं बहुत छोटा था तब ही से सुनते आ रहा हूँ कि मैं ताँ गोपाल गोपाल गाउंदी फिरा अपने मोहन नूमनाउंदी फिरा मैंने कल भी आपसे कहा था कि व्रिंदावन का बाहरी स्वरूप काल के क्रम से हम लोगों की मूडता अग्यता से किसी भी भाती विक्रित हुआ हो लेकिन व्रिंदावन का प्रान तत्व शाश्वत है व्रिंदावन का प्रेम तत्व सनातन है आद सच, जुगाद सच, हैवी सच और नानक होसी वी सच व्रिंदावन की जो नित्यता है व्रिंदावन का जो आत्म तत्व है प्रिया और लाल का परस पर प्रेम वो शाश्वत है उसकी धारा अभी भी यहाँ पर यूही प्रवाहित होती अक्षुन है, अगाद है, अबाद है कभी-कभी उसका स्पर्श करने का मन हो तो बिल्कुल अकेले कोई आपके संग ना हो और फिर कहराओं हो सके तो आप भी आपके संग ना हो योगी अगर आप आपके संग रहे तो फिर लोक की लाज, कुल की कान और जाने कौन-कौन से बंधन आएंगे जाने कौन-कौन से बंधन बांध लेंगे आपको और ललित किशोरी तो کہते हैं कि इस आबरू के मटके को चौरस्ते पर फोडे, ये भाई बंदु गुरुजन इन दुर्जनों को छोडे, किसे छोडने की बाट? किवल भाई बंदु नहीं? भाई बंदु गुरुजन इन दुर्जनों को छोड़े ललित किशोरी दाना उस दिलवर से जोड़े जो रस की बात चाहे पिर सर की बात छोड़े हर किसी को सौदा एस सर नहीं मिलता हर किसी को सौधा इस सर नहीं मिलता और सौधा जो मिल जाए तो फिर सर नहीं मिलता कभी ऐसे बिलकुल अकेले व्रिन्दावन की गलियों में डोलते हुए गाईए गुन-गुनाईए लाडली राधा की शोरी राधा शी राधा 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 शी राधा शी राधा यहां के तरू लताओं को आज भी पुलकावली होती है हमारा बाबा बताता है कई बाद यहां के तरू लताओं को आज भी श्री प्रिया जी का नाम सुनके पुलकावली होती है भक्तमाल कार कहते हैं मन को आपरिशकार करने की विधी कि श्रद्धाई फुलेल और उबटनो श्रवन कथा मेल अभिमान अंग अंगन छुड़ाईये और विधावन के वासका विधावन के वासका परमप्रसाद क्या है विधावन का परमप्रताप क्या है कि रसिकों के सुसंग में मस्त रहू और जगजाल सोनाथ बचाए रहू अभी हम बात कर रहे थे ना कि इस निज मंदिर में आए हैं तो अपरस कैसे रहें असपर्ष कैसे रहें एक युक्ती है रसिकों के सुसंग में मस्त रहू और फिर रसिक कहां खोजेंगे आप तो यहां कोई और रसिक नहीं है यहां तो रसिक हृदेयों ने जन्वों ये अभिलास मन में रखी और फिर करुणा धाम किशोरी राधे उसमें कृपा करके वो उनकी आशा और अभिलाशा पुजाई है कभी प्रिया और लाल की बात सुननी हो तो किसी तरूलता के तरे बैठ कर रसिकों ने सिखाया है बताया है उनकी अपार कृपा है जो जो व्रिंदावन के वास की विधी बता दी जो अपना परमधन हमसे बाटा है उन्होंने रसिकों ने बताया है कि कभी किसी तरूलता के तरे बैठ कर पढ़री मैना कचो राधा को जस तू शुक बरन मुहन रस्वतिमा आप कहते हैं कि आए तो पर महराज आपने जैसा व्रिंदावन बताय ता वैसा मिला नहीं आपको जैसे व्रिंदावन में आना चाहिए ता आप वैसे आए नहीं व्रिंदावन तो वैसे ही मिलता आपको जिस प्रकार रंदावन आना चाहिए था आपको जिस प्रकार रंदावन का सेवन करना चाहिए था आप वैसे आ नहीं पाए क्योंकि मेरा निजी विचार होता तो संशय होता पर ये तो अनुभूती प्राप्त रसिक हृदय कह रहे हैं प्रगट जगत में जग्मगे श्रि व्रिंदा विपिन अनूप नैन अचत दीसत नही ये माया को रूप जे जे व्रिंदा वन व्रिंदा वन व्रिंदा क्या आपने सच में यहां पर आकर कभी खोजने का प्रयास किया कभी खोजने का प्रयास किया या कभी खो जाने का प्रयास किया कभी उन्हें पाने का प्रयास किया या कभी खुद को खोने का प्रयास किया तो ये दूसरी विधि में आपको उब्टन की बता रहा हूँ मारजन की बता रहा हूँ कि कभी अकेले मन में ये भाव भावना सजा कर अनवेशन करते हुए स्री राधा माधव युगल के चरण चिन्नों का अनवेशन करते हुए ये सदा अपने मन में रखिए आप जहां है ये नित्य धाम है यहां का एक एक कण यहां का एक एक कण उस परम प्रेम में स्पंदन से युक्त है जन्मों की जड़ता जन्मों का संचित अंधकार दूर करके इह रदय में प्रेम का सुरण कराने में समर्थ एक रजकन यत पादांबुरुहेक रेनु कणिकाम रेनु कणिकाम ब्रमेश्वरादि सुदुरूह पदारविंद श्रीमत पराग परमाद्भुद वैभवाया महाप्रवु सुदानिदिगा आरंव करते है ब्रमेश्वरादि सुदुरूह पदारविंद स्रीमत पराग परमाद्भुत वैभवाया सरवार्थ साररसवल शिक्रपाद्र ब्रिष्टेस तस्या नमुस्तु ब्रिषभानु भुह महिं आप रहु किरें जो जिनके चरन कमल दुरू है ब्रह्मादिकों को ब्रह्मेश्वरादि सुदुरूह पदारविंद श्रीमत पराग मैं जब-जब महाप्रभु की वाणी का चिंतन करता हूँ तो मुझे लगता है कि किस प्रकार प्रेम नक से लेकर शिक तक सुन्दर कर देता है सत्य कर देता है, शिव कर देता है सुन्दर कर देता है, किस प्रकार प्रेम जिस रिदय का स्पर्ष करता है कलम बात कर रहे थे न, कि गोपिया रोई, तो उनका रुदन सुस्वर हो गया रुरुदुहु सुस्वर न म्राजन फिर जब गोपिया प्रेम में भरकर गाती होंगी, तो कैसा माधुर होता होगा, किस प्रकार क्रश्न का आकरशन कर लेने में समर्थ हो जाती होंगी गोपिया ये तो सहिर्दयों के भावना का विशय है, पर मैं तो विचार कर रहा था, कि महाप्रभू स्तुति करते हैं, श्री प्रिया जी की चरण रेनु की, और क्या कहकर प्रकिर्तित करते हैं, प्रिया जी की चरण रेनु को क्या कहा है श्रीमत पराग परमादभुत वई भवाया कि हे स्वामी नी, ये रज नहीं है, ये तो आपके चरण कमलों का शोभाशाली पराग है रसिक रिदय इस पर बैठ कर इस मकरंद रस का पान करते हैं रसिक रिदय के लिए जिसको श्री किशोरी जी के चरनारविंद के कैंकर्य के इच्छा हो, कृष्टचंद्र महाप्रभू कहते हैं कि विर्णारण्य रसमये देही मे निश्चलार अतिम उसके व्रिंदावन की अपासना का जो स्थाई भाव है वो श्री प्रियाजी के चरनकमल हैं और चरनकमलों तक चरनकमलों की भाव-भावना को रिदय में धारण करने की सामर्थ किसकी है, वो व्रिंदावन की रज की है मलक्षमी, श्री का सीधा सीधा ऐसा अर्थ है जिसके आने के बाद आप सम्रिद्ध हो जाएं या लब्धवा, पुमान, अम्रतो भवती, सिद्धो भवती, त्रिप्तो भवती, जो आपको याचक से दाता बना दे, वो ही श्री है वो ही वस्तुते श्री मंत है, वो ही श्री मंत है जो देने वाला हो याचक कैसा श्री मंत है अभी तो क्या होता है ना हम जैसे लोग ऐसे शौकिया शौकिया कह देते अपने चेला चपाटाउं से और लिख दो हमारे नाम के आगे अनंत श्री विभूषित बेकार में आज आए कल चले जाएंगे और अनंत श्री विभूषित मुझ तो आज तक समझ नहीं आया अनंत श्री विभूषिक तो केवल एक मात्र श्री कृष्ण है और उनकी अनंत श्री क्या है श्री किशोरी जी के चरणारविंद का जो अगाद अबाद अनुराग उनके रिदे में कलोल मान रहता है उसी उसी प्रेम धन से उसी प्रेम धन के वो धनी है ये पंक्ती उनी की तो है परम धन राधा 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 हमारो धन राधा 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 जीवन धन राधा संसार में विरक्तों को अपनी विरक्ति से आ सकती हो जाती है भुठ समझने की वाद है विरक्ति से आ सकती हो जाती है और मैंने देखा ऐसे हमारे एक बाबा थे पत्तल में पाते थे उनका वरत था कि पत्तल में पाएंगे अब किसी के यहां पहुंच गए वहां पर पतल था ने उन्होंने चांदी के बर्तन में परोज दिया वहले हम तो पतल में पाएंगे अब बेचारे लगे पूरे शहर में दौड़ धूप करने कहीं पतल ने मिला बाबा भूके बेटे कुल बुला रहे हैं यह कैसी विरक्ती हुई रसिक रदे तो सहज है महलों में राखें और चाय जोपड़ी में वास दें दौपदास जी के रहे हैं जो सुख दुख लगे रहें देहसों मिट जाएं और लोक बढ़ाई मान अपमान बहाए दिये जीए एक गुमान प्रियाजु कोचे तो कभी रुंदावन की गलियों में एकांत अकेले रंग में तेरे रंग गई गिर धर छूट गया जग सारा बन गई तेरे प्रेम की जोगन लेकर मन एक तार मन का एक तारा इसमें एक ही तार हो दूसरा कोई स्वर नहीं किविल एक ही तार महाप्रभु का मन एक तारा है कि रहो कोव काहू मन ही दिये पै मेरे प्राणनात स्री शामा सपत करू त्रिन चिये भोली सखी का मन एक तारा हुआ सोवत जागत रटु निरंतर राधा राधा आगाँ सोमत जागत रटू दिरंदर राधा प्राधा गाओ अहो लड़ेती इतनी वोपर कृपा करोब निजाओ अहो लड़ेती इतनी वोपर कृपा करोब निजाओ सोमत जागत रटू दिरंदर राधा राधा गाओ सोमत जागत रटू दिरंदर राधा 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 गाओ अप लोग थोड़ा के गाओ जाइए ऐसे ही अहो लड़ेती इतनी मोपर कृपा करोब निजाओ और मैं केवल आपको ये भाव और भावना की बात नहीं कह रहा ये ब्रणावन धाम की महिमा है कि यहाँ पर भावना प्रत्यक्ष होती है जो आपके भाव का विशय है पुंजी भूतम प्रेम गोपांग नानाम यहाँ भावना प्रत्यक्ष होई है प्रेम ते प्रकट होई मैं जाना पुंजी भूतम प्रेम गोपांग नानाम मूर्ती भूतम भागधेयम यदूनाम एकी भूतम गुप्त वित्तम शुती नाम श्यामी भूतम ब्रह्म में सन्निधत्ताम यहां लीला शुक कहते हैं कि शिडु सखी कौतुक मेकम कि अरी सखी एक कौतुक सुन कुछ-कुछ कौतुक माने जो आश्चर्य हो जो आश्चर्य चकित कर दे जो कभी घताणा हो और कभी जिसके फिर से घटने की पुन घटने की आशा ना हो न भूतन भविष्चति ऐसा आश्ररह करम आश्चर्य कौतुक श्रिनु सखी कौतुक मेकम नंदनेकेत आंगने मयादृष्ठम मैने एक कौतुक देखा है तो सकी ने बूचा कहां देखा है नंद नीकेत आंगने नंद बाबा के आंगन में देखा है धूली धूसरी तांगो धूल से धूसरी ते देखा है मैंने क्या निर्त्यती नाचता हुआ वेदान्त सिद्धान्त है वेदानतों का जो प्रतिपात तत्व है उपनिशदों का जो प्रतिपात तत्व है शृति जिसके विशय में कहते कहते ठक कर मौन हो जाती है और फिर उसी में विश्राम पा जाती है उसी में विलीन हो जाती है उसे मैंने नंद बाबा के आंगन में धूल से धूसरे धूली से भरा हुआ और नृत्त करता देखा है धूल भरे अतिशो भित शाम जू तैसी वनी सिर सुन्दर चोटी धूल भरे अतिशो भित शाम जू ये तो रज शाम सुन्दर का भी श्रिंगार करती है तो मैं निवेदन ये कर रहा था व्रिंदावन की गलियों में डोलना मन में भावना लिये क्यों क्योंकि यहां पर भावना प्रतक्ष होती है अनवेशन करते हुए खोजते हुए धूंडते हुए जावक जुत जुग चर्ण ललीके अदुभुत अमल अनूप दिवाकर मोहन मानस कंज कलीके मंजुल मृदुल मनोहर सुख निधी सुभग सिंगार निकुंज गलीके व्रिंदावन की इस निवरत निकुंज की गलियां है अलंकृत हैं सुसजित हैं किससे प्रियाजी के चरण चिन्हों से यहां स्री जी के चरण चिन्ह दिखाई पड़ते हैं यहां स्री जी के चरण चिन्ह अनुभूती में आते हैं और वो चरण चिन्ह कैसे हैं इसलिए कल मैंने आप से कहा था यहां का जाने कौन सी गली जाने कौन सी तरूल था इसने अभी अभी युगल का कर संस्वर्ष बाया हो जो अभी अभी युगल की कृपा द्रिष्टी का पात्र हुई हो जाने किसकी चाहतरे चाहतरे करें जुगल रसके जै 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 श्री बिंदावन और अपने कपोल पे कर धरे और नित्रंसों अश्रू भाते भई निज प्राणनात श्री स्यामा जू के चर्णन को ध्यान न कियो तो फिर कहा बिंदावन वास कियो कहा होई बिंदावन बसिवे यू अपने कपोल पे कर धरे और विंदावन की कव तरू लता के तरे और निज प्राणनात श्री स्यामा जू के चर्णन को न ध्यान कियो अरे राख मन भरोसो तो ही पोशे है श्री राधे महाप्रभू के रे विंदानी सर्व महताम अपहाय दूराद विंदा टवीम अनुसर प्रणयेन चेतह किस प्रकार आईए यहाँ किस प्रकार से प्रवेश करिए विंदानी सर्व महताम अपहाय दूराद किस प्रकार असपर्ष रहिए कोटी-कोटी साधनों को दूर से त्याग दिया है महाप्रभु ऐसा कहते है दूराद पास्स्वजनान सुखमर्त कोटिम सरवेशु साधन वरेशु चिरम निराशा और बोले जब तब से तो मैं निराश हो गया हूँ अलम विशय वारतया बात ही मत करो नर्क कोटी वीभच सया वरिथाशृति कथाश्रमो और इन शृतियों का पाठ करने और श्रवन करने में क्या रखा है वोले विव्यर्थ का परिश्रम है एक बर किसी ने कहा वोले गिए वेद वेदान्त का जो ये पाठ है ये इतना नीरस क्यूं है इतना शुष्क क्यों है क्यों इसे सुनने में रसा नुभूती नहीं होती तो व्रिंदावन के क्रसिक संत ने उत्तर दिया क्योंकि इसमें से रस तो ब्रिज की गोपियों ने चुरा कर अपने रदह में छिपा लिया है इस वेदांत का जो प्रतिपाद्य तत्व है रस वो तो गोपांगना उने चुरा कर अपने रदह में छिपा लिया है अब तो ये नीरस रह गए हैं अब तो ये शुष्क रह गए हैं तो ब्रिथा शुति कथा श्रमो बत भी भेमिकई वल्यत है ये ये बात आशर चकित कर देने वाली है कि यहां के रसिकों को किसी ऐसे किसी ऐसे रस्तत्य की अनुभूती होती है कि उसके सन्मुख उन्हे भगवान की विशुद्ध भक्ति श्रवनम कीर्तनम विश्नो स्मरनम पादिसेवनम अर्चनम बंदनम भगवान की वो नवदा भक्ति व्याजजी तो स्पष्ट कहते है कि नवदा भक्ति उभीठी लागत रति भागौत कथा की पोले कहीं कहीं तो अब हमें वो नवदा भक्ति भी फीकी लगने लगी है अब कोई पूचे क्या मिल गया आपको ऐसा अलम विशय वारताया नर्क कोटी वी भचसया समझ में आता है कि विशय की वारता कोटी नर्कों के समझ ग्रणित है विठा शुति कथा श्रमो बत भी भेमि कई वल्यत और शुतियों का पाठ भी नीरस्सा है पर परेश भजनोन मदा यदि शुकादाया किमतता पर शुकदेव जी जैसा कोई यदि भगवान के भजन में उनमत हो राए भजनोन मदा तो महाप्रभु केरें किमतता है उससे भी हमें क्या ले ना देना है क्या आपको उससे भी श्रेष्ट उससे भी अधिक उससे भी लोकोत्तर कुछ और मिला है वो ले हाँ परम्तुमम राधिका पद रसे मनो मज्चतू मंजुल मृदुल मनोहर सुख निदी सुभग सिंगार निकुंज गली के सुर्तरू काम धेनू चिंतामणी भगवत रसिक अनन्य अली के, स्री प्रिया जी के वो शीतल शंतम चरन कमल जिनका शोभाशाली पराग ब्रिंदावन की रज है और वो जो पराग है वो रसिकों के लिए रसकाम धेनू जैसे काम धेनू से जो मन का मनोरत हो उसे सन्वक नेविदन किया जाए तो पूर्ण होता है ऐसे रसिकों के हिरदय के प्रतेक मनोरत को पूर्ण करने वाली स्री राधा के चरन कमलों की रेणू है इसलिए इसलिए रसिकों ने विश्राम पाया इस भावना में और दिये कच्छु भावे नाही आप देखिए ना दर्शन की आशा है ना मिलन की इच्छा क्योंकि मैं प्राय करके कहा करता हूँ कि व्रिन्दावन का भजन प्रिया और लाल से मिलन का भजन नहीं है ये तो प्रिया और लाल के मिलन का भजन है ये श्री हित हरिवंश लाल ललना मिल हियो सिरावत मोर मिलते प्रिया प्रितम है और हृदे सखी का शीतल होता है खाए कोई और त्रिप्त होए कोई और और प्रेम की ये अवस्था प्रेम की दशा तीन लोक चौदा भुवन प्रेम कहूं धुरुवनाएं जगमग रयो जडावसों एक व्रिंदा वनमाएं ज्ञान के दृष्टी से विज्ञान के दृष्टी से शास्त्रिय दृष्टी से मनो वैज्ञानिक दृष्टी से किसी भी दृष्टी कौण से आप देखेंगे तीन लोक चौदा भुवन ये ये जो प्रेम है प्रेम कहूं ध्रुवनाए जगमग रयो जडावसों एक व्रिंदा वनमाए आप उस हैचरी के